Hello everyone, welcome back to sweet simple life. कैसे हो आप सब? एंड सबसे पहले तो हैप्पी इंडिपेंडेंस डे एडवांस आप सभी को, क्योंकि इंडिपेंडेंस डे तो फोर्थ ऑफ जुलाई मंडे को है। सो ये वीडियो मेरी मंडे जाएगी और आज संडे हो रहा है। मैं जब वॉइस ओवर कर रही हूँ ना तो अभी संडे नाइट है और आपको यहाँ फायरवर्क्स की शायद बैकग्राउंड में थोड़ी बहुत आवाज़ आए, क्योंकि यहाँ नेबरहुड में फायरवर्क्स सभी चल रहा है। सो, देखा आपने आगे मेरी चाय वगैरह हो गई, मौसमी का मैंने नींबू पानी बनाया, वो अभी नींबू पानी ले रही है। और जो नींबू बचा था उससे मैंने वो कॉपर का वेस्ट था ना वो मैंने साफ़ कर दिया, क्योंकि वो आ, वो पैकिंग में था, सो पड़े पड़े थोड़ी डल हो गई थी उसकी शाइनिंग, सो उसे मैंने अच्छे से करके रखा। और नीचे जो मैंने मंदिर रखा था उसमें पेंटिंग चल रही है, सो मुझे मंदिर को मूव करना था, सो फाइनल डिसाइड मैंने किया चलो इधर से उधर करने से अच्छा है कि मैं ऊपर ही इसे अब सेट कर देती हूँ। बेडरूम में कहा जाता है कि नहीं रखते हैं, लेकिन डायरेक्शन वो ही एक अच्छे से आ रहा है। और दूसरा डायरेक्शन था जो नीचे मैंने डाइनिंग रूम में रखा था ना वो, फिर डाइनिंग रूम में क्या होता है कि वो हम लोग ने फैमिली रूम बना दिया है, सो कोई भी आता है ना तो समझ सकते हो कि लेडीज़ प्रॉब्लम होती है, तो वहाँ फिर मुझे थोड़ा सा ऑकवर्ड फील लगा, सो मैंने उसे यहाँ सेट करने का डिसाइड किया है। और ऊपर मैंने आपको छोटी सी जो ब्लू टेप बताई ना, यहाँ भी पेंट होगा लेकिन बहुत छोटा सा है, सो इसलिए मैंने अभी मंदिर में भगवान को बिठाया नहीं है, बस ऐसे ही वहाँ मंदिर रखा है और ढक दिया है अभी फ़िलहाल के लिए। और यहाँ मैं आ गई हूँ बैक पोर्च साफ़ करने के लिए, patio को यहाँ क्लीन करने के लिए। और मौसमी बोल रही थी मम्मी आपने मेरे स्लीपर्स पहनी है, मैंने बोला चल कोई बात नहीं, मैं अब कहाँ लेने जाऊँगी गराज के <laughs> उस तरफ, सो वही मुझे बोल रही थी। और यहाँ ये आप देख रहे हो प्लाईवुड्स वगैरह जो फैंस बनवाई है ना जिनके साथ, वो अभी उनका थोड़ा बहुत काम अभी अधूरा है और दिखाई भी नहीं दे रहे हैं, अभी दो तीन हफ्ते हो गए एक्चुअली, क्योंकि वो बहुत सारी घरों में काम कर रहे हैं ना, सो लगता है टाइम उनको भी आने में, सो कुछ उनकी चीज़ें यहीं पे रह गई हैं। और मैंने सोचा था कि वो आज आके कर देगा, कल कर देगा, उसके बाद मैं यहाँ क्लीन करूँगी, लेकिन अब तो वेट कर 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 ना ये देख देख के फिर एक होता है, एक कहते हैं ना एनजाइटी से फील होने लगती है कि यार ये सारा कुछ यहीं का यहीं बस ऐसे ही पड़ा है। सो मैंने बोला चलो अब जब भी आए जो भी मैस होगा तो फिर से मैं कर लूँगी, लेकिन एक बार मैं इसे अच्छे से थोड़ा सेट कर दूँ यहाँ पे। सो, यहाँ पर बस मैं साफ़ करने लगी थी थोड़ा बहुत। और ये जो ग्रिल है ना उसका कवर भी मुझे लाना है, सो अभी जो पुरानी रख थी उसको मैंने इस तरह से ढक दिया है, एटलीस्ट गैस के एरिया में मैंने ढका है, बाकी तो उसका वो कवर है लेकिन फिर भी इसका पूरा कवर लाना है जिससे वेदर में ये ख़राब ना हो बारिश वगैरह में, क्योंकि यहाँ अभी हमने स्क्रीन डोर भी नहीं लगवाया है, स्क्रीन नहीं लगवाई है पीछे, सो जब तक नहीं लगवाएंगे बारिश वगैरह में तो ये सारी चीज़ें भीगेंगी ही, क्योंकि ओपन है सब कुछ, ऊपर है रूफ लेकिन all three side is open.
और यहाँ सब कुछ मैंने क्लीन कर दिया अच्छे से और ये जो कंक्रीट मिक्स पड़ा है ना, वो मुझसे काफ़ी हैवी था, सो मुझसे उठाया नहीं गया, उसको साइड में नहीं रख पाई मैं। सो सोचा चलो जाने दो उसको, वहीं मैं छोड़ देती हूँ। अब जब भी वो आएगा उसका काम फिनिश होगा तो वैसे भी हट जाएगा। और फिर बस वही किचन का, जहाँ भी जाए कहीं भी रहें, किचन तो हमें बुला ही लेता है। सो आज मैंने pavbhaji बनाई है यहाँ, इसकी रेसिपी मैंने आप लोगों के साथ बिल्कुल भी शेयर नहीं करूँगी यहाँ, क्योंकि ऑलरेडी मैंने रेसिपी शेयर की हुई है। If you haven't check please check it out, बहुत पहले के व्लॉग में है। सो, uh, बस यहाँ pavbhaji मेरी डन हो गई थी, ऑलमोस्ट डन है, थोड़ा सा अभी कुक होना uh, बाकी है। सो साइड में मैंने लेने के लिए अनियन यहाँ काट रही हूँ। और कोई ने किसी ने मुझे पूछा था कि वाइट ब्रेड खा सकते हैं क्या, सो बिल्कुल मैं तो हर व्लॉग में कहती हूँ कि सब कुछ खा सकते हैं, मॉडरेट में आप सब कुछ लीजिए। अब ये pavbhaji हो गया, सैंडविच हो गया, कोई हम हर दिन तो खाते नहीं हैं या हफ्ते में भी नहीं खाते हैं एक आध बार। अब pavbhaji मेरे काफ़ी टाइम हो गया तब बना था, सैंडविच भी देखो बहुत टाइम हो गया, अभी तक मैंने सैंडविच भी नहीं खाई है। सो कभी-कभी खाना है सो दिल खोल के खाइए, अच्छे से खाइए। So choice is your. So यहाँ पे एक्चुअली बन हम घर पे ही बनाते हैं, लेकिन आज जैसे सब कुछ काम चल रहा है तो फिर क्या बोलते हैं, मैंने हाँ तैयार ही ले आई थी मैं बन यहाँ पे। सो ये काफ़ी अच्छे आते हैं। सो यहाँ इसमें मैं बटर वगैरह कुछ भी नहीं लगाऊंगी क्योंकि ये हवाईयन बन है और स्वीट होते हैं, बटरी भी होते हैं। सो इस वजह से मैं एक्स्ट्रा बटर यहाँ कुछ भी स्प्रेड नहीं करूँगी इसके ऊपर, बस ऐसे ही इसे मैं सेक लूँगी। सो थोड़ा बहुत इस तरह से मेंटेन हो जाएगा बटर कंज्यूमिंग का। सो बस इसको मैं बीच में से काट के अच्छे से इसे सेक लूँगी दोनों तरफ से। और यहाँ मैं कौन से बन यूज़ कर रही हूँ वो भी मैं यहाँ आपको बताऊँगी, अगर किसी को लाना। ये pavbhaji में बहुत अच्छे स्वीट, थोड़े से स्वीटर साइड होते हैं और ये मैदा की ही है, होल व्हीट नहीं है बिल्कुल भी। सो बस यहाँ pavbhaji और डन हो गया। सो ये आज मैंने छोटा सा ही व्लॉग बनाया क्योंकि आप सबको पता है कि अंदर काम चल रहा है यहाँ पे। और pavbhaji मैंने एक्चुअली में सुबह उठ के पहले बना ली थी और अभी मैंने गरम की। रीज़न इसका ये कि ये सब आते हैं ना, फिर वो अनियन वगैरह की स्मेल रहती है तो उनको पसंद नहीं होता ना जो अंदर काम करते हैं उन लोगों को, इस वजह से। क्योंकि क्या होता है ना कि हम लोग तो यूज़ टू होते हैं हमारे इंडियन मसालों से, अनियन गार्लिक के स्मेल से, टेस्ट से, लेकिन ये लोग इतने नहीं होते हैं ना यूज़ टू, जैसे जैसे कि हम उनके फूड से इतने आ, वो नहीं होते ना फेमिलियर उन, उन चीज़ों से। सो उनका भी वही होता है, इस वजह से मैंने बना लिया था। सो बस उसको थोड़ा सा मुझे हाफ कुक करके रखा था, जिससे मैं फिर खाने बैठे ना तो अच्छे से मैं उसे कुक कर सकूँ। सो स्मेल भी उसकी जो रॉ अनियन जब हम सौटे करते हैं ना उसमें ज़्यादा आती है, सो इस वजह से मैंने बना लिए थे सुबह ही।
सो, बस ये छोटा सा व्लॉग आपको पसंद आया हो प्लीज़ पसंद आया हो तो as usual like comment and नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। और आई होप सो आप अंडरस्टैंड करोगे, थोड़ा सा मैनेज कर लेना अभी। आप जैसे कि आप सबको पता है कि अभी अंदर अभी काम चल रहा है तो मैं इतना कुछ दिखा नहीं पा रही हूँ आप लोगों को। सो, चलिए फिर मिलते हैं अगले ब्लॉग में। Until then take care and bye bye.